बिहार की धरती पर मौजूद सभी पावन लोगों को मेरा नमस्कार। मेरा नाम लोकेश भारद्वाज, एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आज की इस बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में, जो आप हर एक छात्र के लिए आँख खोलने का काम करेगी और उन्हें बहुत क्लैरिटी दे देगी कि एग्जामिनेशन पैटर्न और लिस्ट पूरी और जो भी ये मीडिया में चल रहा है, दुनिया भर की चीज़ें, जून में पेपर होगा क्या, सिलेबस क्या होगा, ये नई ट्रेनिंग की बात हो रही है, कौन सी ट्रेनिंग होगी, है ना, वो सारी की सारी चीज़ों की आज मैं चर्चा आप लोगों के सामने कर दूँगा। <coughs> हालाँकि नई ट्रेनिंग की बात किसी और के पास तो है नहीं, तो इसकी बात मैं आप लोगों को बताऊँगा कि ये क्या है और आपको जल्दी अखबारों के अंदर भी इसकी खबर आपको देखने को, खबर जो है वो आपको देखने को मिलेगी। चलिए स्टार्टिंग करते हैं, माफ कीजिएगा, स्टार्टिंग करते हैं सबसे पहले लिस्ट। तो हाँ जी, बिल्कुल ये बात सत्य है दोस्तों कि लिस्ट बनकर पूरी हो चुकी है और करीब 2,35,000 के पद जो है वो निकले, जिसमें पीआरटी टीचर के लगभग लाख के अराउंड पद हैं, ठीक है, 1 लाख के आसपास पद सिर्फ पीआरटी टीचर के हैं, ठीक है। तो काफी बड़ी खबर है पीआरटी टीचरों के लिए, तो काफी बड़ी वैकेंसी आप लोगों के लिए आने वाली है। यस, आज जो है बेसिकली ये जो डेटा है वो 20 तारीख को दिया जाना था, लेकिन ये डेटा थोड़ा सा लेट हुआ। 22 तारीख शाम 6 बजे ये डेटा अंतिम करके सभी विभागों को सौंप दिया गया है और सभी जिलों ने ये डेटा को जो है सरकार को दे दिया है। अब अगला काम जो है, अगला स्टेप जो है वो विज्ञप्ति जारी करना है, ठीक है। तो जो डेट थी, मतलब जो डेट चल रही थी 27 तारीख तक विज्ञप्ति आ जाएगी, उसमें हो सकता है कि 2-4 दिन और अब एक्स्ट्रा लगे, जस्ट because क्योंकि मैंने जो डेट आपको बताई थी वो ये डेट बताई थी कि जो शिक्षा मंत्री लेकर चल रहे हैं और पहले ही बीपीएससी ये बात आ, कह चुका है कि आप जिस दिन हमें वैकेंसीज की लिस्ट दोगे तो उसके बाद हमें एक सप्ताह लगभग चाहिए होगा। तो यस, लिस्ट में 2-3 दिन लेट हुआ तो आपको हो सकता है कि जो विज्ञप्ति है वो भी 2-3 दिन, बस 2-3 दिन लेट देखने को मिले, ठीक है। आ, उसके बाद मैं बात करता हूं यहाँ पर जून में एग्जाम की खबर है। तो देखो यार, अखबारों की कटिंग पे बहुत ज़्यादा बिलीव मत किया करो। अखबार की कटिंग में था कि 100 नंबर का पेपर होगा, जो कि लगभग सच बात नहीं है, मैं आपको सच बता दूं, ठीक है। जिसमें कहा था कि नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, ये लगभग सच बात है, ठीक है। जिसमें कहा है जून में पेपर होगा, जो बिल्कुल नहीं होगा, मैं आपको बता सकता हूं इस बात को, ठीक है, कि विज्ञप्ति जारी करने के बाद एक महीना तो आप सभी छात्रों को फॉर्म भरने के लिए मिलेगा। फॉर्म भरने के बाद 15-20 दिन सर बेसिकली बीपीएससी को भी चाहिए ताकि वो तमाम स्कूल्स को तैयार कर सकें, ठीक है, जहां जहां उन्हें एग्जामिनेशन लेने उन कॉलेजेस को तैयार कर सकें। और वैसे भी जो ये <clears throat> अगर मैं बात करूँ तो जो ये समय रहता है, लाइक जब हम बात करते हैं स्कूल्स की, कॉलेज की, तो ये छुट्टी वाला टाइम रहता है, तो इसमें छुट्टी वाले समय में कोऑर्डिनेट करना थोड़ा और डिफिकल्ट होता है बिकॉज स्कूल क्लोज होते हैं, कॉलेजेस क्लोज क्लोज्ड होती है, ठीक है, जून की छुट्टियां चल रही होती हैं, तो सरकारी दफ्तर या फिर सरकारी ऑफिशियल्स की बहुत सारे लोगों की छुट्टियां चल रही होती है। खैर, that is also a point. तो एग्जामिनेशन कब तक मान के चले हम लोग, ठीक है, कि जून में तो चलो मानते हैं सर आपकी बात की नहीं होगा, लेकिन एग्जाम कब तक?
<clears throat> तो जुलाई से अगस्त के बीच एग्जाम हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है, इससे लेट नहीं जाएगा। अखबार कह रहे हैं कि अक्टूबर तक सारी प्रक्रिया पूरी कर लेगी, ये बात सत्य है, बिल्कुल बिल्कुल सच बात है। और यही बात शिक्षा मंत्री बार बार बोल रहे हैं कि हम अक्टूबर तक अपने सभी छात्रों को स्कूल्स के अंदर सेटल कर देंगे। दोस्तों सभी छात्र हमारे जितने भी हैं, जो भी तैयारी कर रहे हैं, जो भी अभ्यर्थी हैं, वो सभी के सभी अक्टूबर तक उनके हाथ में लेटर होगा, they will be in the schools, right, वो पढ़ा रहे होंगे, है ना। <clears throat> सिलेबस की बात करूं तो मैं एक वीडियो देख रहा था, एक आईएएस सर हैं, ठीक है, और जो आईएएस जी हैं वो मतलब वो वीडियो बना रहे थे, ठीक है, मुझे एग्जैक्टली नाम याद नहीं आ रहा उनका, ठीक है। उनका कहना है कि यार जो वो सिलेबस बता रहे हैं, देखो मेरे को कोई इशू नहीं है, ठीक है, मेरे को बस एक ही छोटा सा इशू नजर आ रहा है उस सिलेबस के अंदर <clears throat> कि उनको ये नहीं पता है कि यार जो सिलेबस है वो पहली से पांचवी कक्षा के टीचरों के लिए अलग होना चाहिए और अलग होगा, ठीक है, डेफिनेटली, और जो छठवीं से आठवीं क्लास के जो टीचर्स हैं उनके लिए अलग होगा, ठीक है। शायद अगर वो सर अगर मेरी वीडियो को भी देखे तो उनको ये बात नोटिस में उनके मैं लाना चाहूंगा कि टीचर दो प्रकार के सिलेक्ट होने हैं यहाँ पर, एक प्रकार का टीचर जो है वो सिलेक्ट नहीं होना है। तो आप दो अलग अलग तरीके के टीचर के लिए सेम सिलेबस कैसे दे सकते हो? मतलब मेरे को समझ नहीं आ रहा है, पूरी प्रोसेस ही उनकी मेरे को लग रहा है कि उन्होंने शायद कि ठीक है उनको लगा कि यूपीएससी बीपीएससी जैसा एग्जामिनेशन लेता आ रहा है, पास्ट के ट्रेंड्स उन्होंने देखे, क्योंकि पास्ट में वही ट्रेंड है जो वो बता रहे हैं, मैंने पूरा नोटिस देखा है, ठीक है, कि पास्ट में क्या क्या मतलब सिलेबस रहता है वो बिल्कुल ठीक बता रहे हैं जो पास्ट में होता था। लेकिन ये पहली बार कंडीशन आई है बीपीएससी के सामने कि उनको शिक्षक भर्ती करने पड़ रहे हैं, और जब शिक्षक भर्ती करने पड़ रहे हैं तो शिक्षा मंत्रालय का कहना है कि भैया सिलेबस हम देंगे, आप टेंशन मुक्त, मुफ्त, टेंशन मुक्त रहो, ठीक है, आपको जो जो हेल्प चाहिए हम लोग देंगे। शिक्षा मंत्रालय का कहना है आपको बस परीक्षा करानी है, पेपर चाहिए हम देंगे। शिक्षा मंत्रालय का कहना है पेपर भी हम बना के देंगे, आप टेंशन मत लो। और शिक्षा मंत्री का खास तौर पर यह कहना है, जब बात वहां पर उठी कि जो है पेपर कैसा बनाया जाए, तो उन्होंने कहा कि हमारे छात्रों को, अभ्यर्थियों को चूंकि स्कूल्स में पढ़ाना है और पहली से पांचवी कक्षा के छात्रों को वो जो पहली से पांचवी कक्षा के जो टीचर बनेंगे उनको वही सिलेबस पढ़ाना चाहिए, तो वो वही पढ़कर आना चाहिए ताकि वो उनका पहले से ही वो सिलेबस तैयार हो और आके जब वो टीचर बने तो उनको नए सिरे से सिलेबस तैयार ना करना पड़े। तो इसलिए मैं यहाँ पर कहना चाहूंगा कि एक बार अगर आईएएस सर के पास कुछ भी ऐसी कोई इंफॉर्मेशन है तो देखो आई रेस्पेक्ट एवरीवन, ठीक है, एज अ टीचर, राइट, तो उनके पास ऐसी कोई भी इंफॉर्मेशन है तो मैं उनसे फिर कहना चाहूंगा कि प्लीज एक बार फिर से रिमाइंड कर लीजिए, यहां पर पेपर दो अलग-अलग टीचर्स का हो रहा है। एक टीचर का पेपर होता तो मैं एक हंड्रेड परसेंट आपकी बात से सहमत हो जाता कि हाँ चलो यार पीआरटी वालों से भी जीएस जीएस और भूगोल शास्त्र और न जाने रसायन शास्त्र सब कुछ पूछ लेगा, ठीक है। लेकिन बात यहां पर आती है पीआरटी के टीचर्स हैं, ठीक है, और टीजीटी के टीचर्स हैं, कैसे एक सिलेबस हो जाएगा? तो छात्रों मैंने ऑलरेडी, दोस्तों मित्रों साथियों, मैंने ऑलरेडी एक वीडियो दे रखी है सिलेबस के ऊपर, वो वीडियो आप डिटेल में पड़ी हुई है, वो आप जाके देख सकते हैं, जहां पर मैंने बताया है कि पहली से पांचवी का सिलेबस लगभग क्या हो सकता है और छठवीं से आठवीं का सिलेबस लगभग क्या हो सकता है। ऑलरेडी मैंने उस पर वीडियो दे रखी है।
सॉरी गाइस, <clears throat> बात करते हैं ट्रेनिंग की। तो दोस्तों ये आपके लिए खुशखबरी है, सभी के लिए खुशखबरी है। अब इसका मतलब ये नहीं कि आपको ये किसी एग्जामिनेशन का भाग है, नहीं। शिक्षा मंत्रालय का कहना है कि यार देखो जो टीचर्स आ रहे हैं तो मे बी उन लोगों को आईसीटी की नॉलेज हो ना हो, है ना। और शिक्षा मंत्रालय का ये भी कहना है कि उन्होंने इस बार 2022 का जो बजट निकाला था वो सबसे ज़्यादा बजट शिक्षा को दिया है। वो चाहते हैं कि टीचर ना ट्रेंड हो, प्रॉपर ट्रेंड हो। तो उनकी ट्रेनिंग को दे, देखते हुए आप लोग जब टीचर बन जाओगे, खुशखबरी है कि आपको ट्रेनिंग कराई जाएगी बहुत अच्छी अच्छी, ठीक है। टीचर बनने के बाद तो सैलरी आ रही होगी आपकी, टेंशन मत लो, इसके कोई मार्क्स नहीं होंगे आपके, ठीक है। बस हाँ आपको सर्टिफिकेट मिलेगी जब आप कंप्लीट कर लेंगे, और ये छः माह से लेकर नौ माह के सर्टिफिकेट्स होंगे जो आपको अलग से एक्स्ट्रा कराएगी सरकार, ताकि आपके सीवी में, आपके करिकुलर जो है जो है सीवी आप बोले तो उसमें मतलब जो आपका करियर है उसमें ऐड हो जाएगा, और आपके लिए एक बेनिफिट रहेगा कि यार आप आईसीटी से जानकारी, मतलब आईसीटी के लेवल की जानकारी जुटा पाओगे। तो जो सरकार बोल रही थी ना कि आकर्षक पैकेज के साथ साथ बहुत सारी सुविधाएं और एक्स्ट्रा सुविधाएं जो दी जाएंगी, वो ये एक्स्ट्रा सुविधाएं यही हैं, ठीक है। बहुत सारे सर्टिफिकेशन कोर्सेज आपको अलग से कराए जाएंगे, चाहे वो प्रिंसिपल्स को बिजनेस मैनेजमेंट का भी कोर्स कराने की बात कर रहे हैं, ठीक है। और ये कोर्सेज डाइट कराएगा, ठीक है। आपका डिस्ट्रिक्ट में एजुकेशन ट्रेनिंग हब होगा, ठीक है, वहां पर ये सारे के सारे कोर्सेज कराए जाएंगे। और हाँ, उसके लिए भी जो बात की गई है वो ये है कि एनसीईआरटी से कुछ लेक्चरर्स जो हैं वो बुलाए जाएंगे, या फिर एससीईआरटी के कुछ बड़े-बड़े जो महानुभाव हैं, है ना, उनको बुलाया जाएगा और उनके द्वारा आप लोगों को आपकी डाइट में लेक्चर्स कंडक्ट कराए जाएंगे और वो आपको समझाएंगे। बट ये आफ्टर द सिलेक्शन है दोस्तों, ठीक है। तो अब तक के लिए क्या करें दोस्तों, अभी तक के लिए जो मैं फिर से बता रहा हूं, आप अपना एससीईआरटी का सिलेबस पढ़ते रहिए, एससीईआरटी किताबों को पढ़ते रहिए। अगर आपको नोट्स चाहिए रेगुलर, मैंने रेगुलर मैं नोट्स दे रहा हूं अपने छात्रों को, तो आप मेरे को व्हाट्सएप कर सकते हैं, हाई बीपीएससी करके, ठीक है। और ये नंबर है, आप इस पर मेरे को व्हाट्सएप कर दीजिए, अस्सी सात सौ छियासठ तेईस पाँच सौ तेरह है, ठीक है। Thank you so much. आज की वीडियो में इतना ही। Signing off, Lokesh Bhardwaj, Testbook से। धन्यवाद।